Hello friends, welcome to Examfever YouTube channel. दोस्तों, आज की वीडियो में हम ये डिस्कस करेंगे कि how to crack CTET exam. तो Ctet का जो एग्ज़ाम है दोस्तों 2019, जो कि जुलाई 7 जुलाई को होने वाला है, तो इसकी मैं Class ऑलरेडी ले रहा हूँ अपने चैनल के माध्यम से और मैंने बहुत सारा स्टडी मटेरियल भी अपलोड किया हुआ है। लेकिन उसके बाद भी बहुत से लोगों ने पूछा था कि हम किस तरह से तैयारी करें या किस तरह से अभी प्लानिंग करें कि हम जुलाई से पहले पहले अपना पूरा सिलेबस पूरा करके और पूरा कॉन्फिडेंस हमें आ जाए कि हम एग्ज़ाम को क्रॉस कर जाएंगे। और उसके अलावा कुछ लोगों ने पूछा था कि जो एग्ज़ाम है, एग्ज़ाम सेंटर में जब एग्ज़ाम देंगे तो उसे किस तरह से सॉल्व करें कि एग्ज़ाम टाइम पर ख़त्म हो जाए, तो वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। सबसे पहले मैं आपको इस वीडियो में जो कवर करूंगा वो है Ctet के बारे में कुछ बातें बताऊंगा जो कि बेसिक जानकारियाँ हैं, आपको होनी चाहिए। और उसके बाद कैसे तैयारी करनी है कि Ctet आपका क्रैक हो जाए, आप उसे क्लियर कर जाएं इसी बार में, और उसके लिए कैसी आपको बुक्स लेनी है, वो सब बातें मैं इस वीडियो के अंदर कवर करूंगा। तो सबसे पहले आप देखिए इस चित्र के माध्यम से, पिक्चर के माध्यम से जो मैं आपको बताता हूँ, इसमें जैसे मैंने एक पांच भुजा वाला एक फिगर है, उसके बाहर लिखा है CDP, EVS और SST, language 1, language 2 और मैथ्स एंड साइंस। तो ये सब क्या है, Ctet, चाहे आप जूनियर लेवल का एग्ज़ाम दे रहे हो, चाहे आप प्राइमरी लेवल का, यानी कि Paper I और Paper II, दोनों ही एग्ज़ाम में ये सभी सब्जेक्ट्स आपको मिलेंगे जो सब्जेक्ट्स मैंने लिखे हुए हैं। अभी ये जो वीडियो है वो दोनों ही पेपर वालों के लिए है, तो आप लोग ध्यान से सुनिए। मैं पेपर वाइज बाद में बात करूंगा, पहले आपको कुछ कॉमन चीज़ें बता देता हूँ Ctet के बारे में। Ctet का जो एग्ज़ाम है वो 7 जुलाई को होने वाला है और इस एग्ज़ाम के बाद जो आपको सर्टिफिकेट मिलेगा जब आप पास हो जाएंगे, उसकी वैलिडिटी है 7 साल। और इसी के साथ इसमें जो सिलेबस है, यानी कि जो नोटिफिकेशन है सिलेबस का, वो सब ऑलरेडी रिलीज किया जा चुका है, तो आप लोग देख सकते हैं क्या-क्या सिलेबस है आप लोगों के लिए। अब इसके अलावा कुछ लोगों को डाउट रहता है लैंग्वेज 1 और लैंग्वेज 2 में, जिसके बारे में मैंने वीडियो बना करके अपलोड किया हुआ है। एक बार फिर से आपको बता देता हूँ कि आपको जो लैंग्वेज 1 और लैंग्वेज 2 है, जो उस नोटिफिकेशन में जो बुलेटिन CBSE वालों ने जो रिलीज़ किया है, उसमें बहुत सारी लैंग्वेज हैं, तो आपको लैंग्वेज 1 में एक लैंग्वेज और लैंग्वेज 2 में दूसरा लैंग्वेज चूज करना है, लेकिन दोनों ही लैंग्वेज अलग-अलग होनी चाहिए। जैसे कि फर्स्ट लैंग्वेज यदि आपने hindi चूज किया तो दूसरा hindi के अलावा बाकी जो लैंग्वेज हैं, जैसे संस्कृत है, उर्दू है, बांग्ला है, मराठी है, जो भी लैंग्वेज है उनमें से आप कोई एक चूज कर सकते हैं। तो वही आपको क्वेश्चन पेपर जब आप देंगे तो आपको वही सब्जेक्ट मिलेगा सॉल्व करने के लिए।
अभी सबसे पहले शुरू करते हैं कि आपको तैयारी कैसे करनी है जिससे कि आप आसानी से निकाल सकें। तो आप CTET के एग्ज़ाम के लिए एकदम से पहले कंसंट्रेशन बनाइए अपने आप को, डेली टाइम दीजिए कुछ, तो उस टाइम को फिक्स करने के हिसाब से सबसे पहले आप शुरू कीजिए टाइम टेबल। तो टाइम टेबल आप जब बनाएंगे तो टाइम टेबल से पहले आपको सब्जेक्ट मालूम होने चाहिए। तो सबसे पहले बात करते हैं पेपर वन वालों के लिए। तो पेपर वन जो लोग दे रहे हैं उनके पास ये पांच सब्जेक्ट रहेंगे। एक तो रहेगा बाल विकास यानी कि CDP, अगला रहेगा पर्यावरण अध्ययन यानी कि EVS, फिर लैंग्वेज वन एक जो चूज करेंगे आप, लैंग्वेज टू चूज करेंगे, और उसके बाद पांचवा सब्जेक्ट रहेगा आपका मैथ। ये पांच सब्जेक्ट पेपर वन वालों के लिए रहेंगे। और इसी तरह पेपर टू वालों के पास भी बाल विकास रहेगा, मैथ सॉरी, उसके बाद दो भाषाएं रहेंगी, लैंग्वेज वन लैंग्वेज टू। इसके बाद थोड़ा सा चेंज आएगा, अगर आपने आर्ट्स चूज किया है तो आपको सोशल साइंस यानी कि SST देना होगा, और यदि आपने साइंस सेक्शन चूज किया है तो आपको मैथ और साइंस का जो क्वेश्चन आएंगे सिक्सटी क्वेश्चन, वो आपको सॉल्व करने होंगे। तो अभी आप उसी हिसाब से आपके जो सब्जेक्ट्स हैं उनके हिसाब से आप सबसे पहले टाइम टेबल बनाइए, बुक्स और बाकी कुछ होने से पहले। तो टाइम टेबल बनाने से पहले सबसे पहले आप ये जो आप मैंने जो तीन जो पॉइंट लिखे हैं, NCERT books, old question papers और टाइम टेबल, तो ये आपस में एक दूसरे से कोरिलेटेड हैं। जैसे कि यदि आप टाइम टेबल बनाएंगे तो उससे पहले आप देखिए ओल्ड क्वेश्चन पेपर्स। अगर आपको कोई बताता है कि CTET और स्टेट TET दोनों ही सेम है तो ये बिल्कुल गलत बात है। दोनों का सिलेबस सेम है, मैं मान सकता हूँ कि सिलेबस काफ़ी हद तक सेम है, लेकिन इसमें जो क्वेश्चंस आने का जो एक तरीका है वो बिल्कुल ही अलग है। तो सबसे पहले आप पुराने क्वेश्चन पेपर को उठाइए, जो सबसे लेटेस्ट पुराना क्वेश्चन पेपर है, क्योंकि उसी में आपको मिला जुला सिलेबस भी मिल जाएगा, कुछ चेंजेज होंगे तो वो भी मिल जाएगा। तो 2018 जो कि अभी 9 दिसंबर को एग्जाम हुआ था, उसका क्वेश्चन पेपर आप देखिए। यदि आपके पास नहीं है तो आप मेरे जो चैनल में मैंने अपलोड किया हुआ है उसको, उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, वहाँ से आप देख सकते हैं। तो उसके आप क्वेश्चंस की पहले लैंग्वेज देखिए। जैसे कि आपका मान लीजिए बाल विकास बहुत अच्छा है आपका, आप बाल विकास में आपने स्टेट TET दिया है अपने अपने स्टेट का, बहुत ही अच्छे क्वेश्चन आपने सॉल्व किए। लेकिन जब आप CTET का आप जब क्वेश्चन पेपर उठा के देखेंगे तो बाल विकास के क्वेश्चन देखेंगे तो आपको कुछ अलग ही क्वेश्चन मिलेंगे। तो उसी हिसाब से आपको देखना है बाल विकास, उसके बाद उसमें जो पर्यावरण अध्ययन है, जो आपकी लैंग्वेज वन लैंग्वेज टू है, मान लीजिए hindi और english है, और आपका मैथ्स है। इसी तरह जूनियर्स वाले यानी कि पेपर टू वाले लोग भी सामाजिक विज्ञान और साइंस, मैथ और साइंस है जिनका, वो लोग भी अपना पेपर देखिए। उसके बाद आप देखिए कि अब आपकी पकड़ कौन से सब्जेक्ट पर सबसे अच्छी है। तो जिस सब्जेक्ट पर आपकी पकड़ सबसे अच्छी है उस सब्जेक्ट्स को थोड़ा सा कम टाइम दीजिए, और जिस पर आपकी सब्जेक्ट की पकड़ सबसे ज़्यादा है उस सबसे कम जो पकड़ है उसको थोड़ा ज़्यादा टाइम दीजिए। तो उसी हिसाब से आप अपना पहले टाइम टेबल सेट कीजिए, क्योंकि बिना टाइम टेबल या बिना प्लानिंग के आज तक कोई भी लड़ाई या कोई भी एग्जाम क्रॉस नहीं हुआ है, ये बात आप ध्यान रखिए। तो सबसे पहले टाइम टेबल आपने सेट कर लिया।
टाइम टेबल सेट करने के बाद अभी आपकी बात आती है कि आपको पढ़ना कौन सी बुक से है। तो Ctet के लिए बुक्स को पहले आप मत सोचिए, सबसे पहले आप याद रखिए Ncert की बुक्स। तो जो Ncert की बुक्स हैं उनको आप ज़रूर पढ़िए। इसको पढ़ने के फ़ायदे ये हैं, एक तो आपका बेसिक क्लियर होगा, दूसरा ये है जब आप टीचर बनेंगे तो आप इसे आसानी से पढ़ा सकते हैं। तो Ncert की बुक्स हैं जो प्राइमरी वाले हैं वो Class वन टू फाइव और जो जूनियर्स वाले हैं Class सिक्स टू एट। लेकिन दोनों ही पेपर वाले लोग Class वन टू एट यदि अगर आप पढ़ेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि ऐसा कोई रिटर्न में नहीं है कि Class वन टू फाइव से ही आएगा प्राइमरी वालों के लिए, क्योंकि बहुत बार जैसे कि पर्यावरण अध्ययन है वो Ncert की बुक से काफ़ी अच्छी मिलती है। तो बहुत बार ऐसा होता है कि बहुत सारे ऐसे जो चैप्टर या ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं जो कि अपर Class से भी होते हैं, Class सिक्स टू एट से। तो आपको यदि टाइम मिलता है तो आप जो Ncert की बुक्स हैं उनको ख़रीद लाइए और उनको ज़रूर पढ़िए। उसके अलावा इसके जो वीडियोज हैं वो मैं भी बना दूंगा साथ में, तो आप उनको भी देख सकते हैं और Ncert की बुक्स का आपका जो पढ़ाई है वो हो जाएगी। अभी Ncert की बुक से मान लीजिए आपने थोड़ा पढ़ लिया टाइम निकाल के, लेकिन फिर भी Ctet ki taiyaari आपको अभी करनी है, जुलाई तक करनी है। तो उसके लिए आप जो बुक खरीदेंगे तो चाहें तो आप इसको अलग-अलग बुक भी खरीद सकते हैं, यानी कि आप CDP की अलग, EVS की अलग, hindi की अलग, english की अलग बुक भी खरीद सकते हैं। लेकिन उससे ज़्यादा अच्छा है कि आप एक ऐसी बुक खरीद के लाइए, जैसे कि अरिहंत की मैं रिकमेंड करता हूँ। अरिहंत की जो एक बुक आती है उसमें ओल्ड क्वेश्चन पेपर्स कम से कम पाँच या दस साल के क्वेश्चन पेपर्स रहते हैं और सभी सॉल्व लेके आइए आप, जिससे कि आपको डाउट हो तो आप देख सकें। तो जो पुराने क्वेश्चन पेपर्स हैं उनके सॉल्व क्वेश्चन पेपर्स हैं वो लेके आइए, सबसे अच्छा काम यही है। और एक इसके अलावा एक और बुक ले आइए जिसमें होगा प्रैक्टिस सेट या फिर मॉडल पेपर, और मॉडल पेपर को उसी हिसाब से लीजिए कि आप जो क्वेश्चन पेपर्स के आप क्वेश्चन देखें और मॉडल पेपर में जो क्वेश्चन है वो उसी टाइप के हों। यानी कि अधिकतर क्वेश्चन इसमें Ctet में आते हैं पेडागॉगी से, तो पेडागॉगी आपको अच्छे से तैयार करनी है, तो इसीलिए पेडागॉगी तैयार आपकी पढ़ाई से होगी, बट पढ़ाई से आप उसे पढ़ सकते हैं, बट क्वेश्चन कहाँ से आएंगे या कैसे आएंगे, तो उसके लिए आप मॉडल पेपर और एक ओल्ड क्वेश्चन पेपर, ये दो बुक्स जरूर लेके आइए जिनमें कि ओल्ड क्वेश्चन पेपर्स हों और मॉडल पेपर्स हों। जो भी आपकी लैंग्वेज है, hindi english दोनों मीडियम में से कोई भी एक मीडियम वाली बुक आप खरीद लाइए। और साथ में एक गाइड ज़रूर लेके आइए। अलग अलग बुक्स लेंगे वो भी अच्छा है, लेकिन यदि आपको जानना है कि क्या क्या आता है इसमें तो एक गाइड ले आइए, काफ़ी रहेगा आपके लिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा बुक्स यदि आप लेके आएंगे तो उन्हें ख़त्म नहीं कर पाएंगे एग्जाम आने तक। तो अगर आप पहले से पढ़ाई कर रहे हैं तो अलग अलग बुक्स बहुत अच्छी बात है, उसमें तो आपका डाउट एकदम से क्लियर हो जाएगा, टाइम ज़्यादा मिलेगा, सिलेबस अच्छा कवर करेंगे। लेकिन यदि आपके पास टाइम कम है, अभी तैयारी शुरू की है, तो अभी फ़िलहाल दो तीन महीने का टाइम है, तो आप क्या करेंगे, एक गाइड ले आइए अरिहंत का, या फिर कोई और भी पब्लिकेशन आते हैं आपके यहाँ पर, उनकी गाइड ले आइए। गाइड के हिसाब से आप देख सकेंगे कि कौन से कौन से चैप्टर हैं जो सिलेबस में है और इसमें दिए हुए हैं, तो उनकी ए बी सी डी आपको मालूम चल जाएगी। डेली यदि आप सभी सब्जेक्ट से एक एक चैप्टर पढ़ेंगे, उसके बाद उस चैप्टर के पीछे आपके क्वेश्चंस दिए हुए हैं उन क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, और उसके बाद जो आप ओल्ड क्वेश्चन पेपर्स का जो आप लेके आए हैं उसमें से आप अभी फ़िलहाल उसको टच करने से अच्छा है कि आप पहले इन्हीं को कीजिए। आप चैप्टर वाइज करके जब गाइड को पूरा ख़त्म कर देंगे, कुछ दिनों के बाद गाइड फिनिश हो जाएगी गाइड में, तो उसके बाद आपका पूरा का पूरा सिलेबस क्या है आपके दिमाग में आ चुका है एक बार। फिर आप उठाइए प्रैक्टिस करने के लिए जो ओल्ड क्वेश्चन पेपर्स की बुक है उसको उठाइए और उसको सॉल्व कीजिए। डेली एक क्वेश्चन पेपर कम से कम सॉल्व कीजिए, और साथ में एक क्वेश्चन पेपर के बाद जो मॉडल जो क्वेश्चन पेपर्स वाली बुक है उसको भी उठाइए और उसमें से भी एक मॉडल पेपर ज़रूर सॉल्व कीजिए। तो आपको मालूम चल जाएगा कि मॉडल पेपर सही क्वेश्चंस दिए हैं या नहीं दिए हैं, उसी टाइप के हैं या नहीं हैं। इस तरह से आप जो तैयारी है वो कर सकते हैं। अभी बात आती है लैंग्वेज वन और लैंग्वेज टू। तो लैंग्वेज वन आप चाहे जो भी लीजिए, लैंग्वेज वन और लैंग्वेज टू में थोड़ा सा चेंजेज आता है, वो मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले बात करते हैं पेपर वन। पेपर वन किसके लिए? प्राइमरी वालों के लिए है। तो इसमें आप देखिए ये पांच सब्जेक्ट आते हैं, जिसमें है बाल विकास यानी कि CDP तीस क्वेश्चन आएंगे। इसी तरह पर्यावरण अध्ययन यानी कि EVS तीस क्वेश्चन, मैथ्स के भी तीस क्वेश्चन, लैंग्वेज वन और लैंग्वेज टू के भी तीस तीस क्वेश्चन आएंगे। अब इन तीस क्वेश्चन में से क्या होगा, सभी में पंद्रह नंबर या पंद्रह क्वेश्चन की होती है पैडागॉगी। तो पैडागॉगी कितनी ज़रूरी है आप देख सकते हैं, कितने नंबर की पैडागॉगी आएगी, फिफ्टी परसेंट पैडागॉगी आएगी सभी सब्जेक्ट से। तो पैडागॉगी को आपको अच्छे से तैयार करना है, और पैडागॉगी के लिए ही ज़रूरी है कि आप जो बुक लाए हैं उसमें से पैडागॉगी चैप्टर को पहले पढ़ें, फिर उसके जो आंसर्स हैं वो दीजिए, और उसके बाद जब क्वेश्चन पेपर सॉल्व करेंगे तो उसमें भी पैडागॉगी के किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं वो आपको मालूम चल जाएगा। इसीलिए इसमें प्रैक्टिस सेट बहुत ज़रूरी है। जो मॉडल पेपर हैं, जो क्वेश्चन पेपर हैं, उनसे प्रैक्टिस आप डेली कीजिए। कम से कम दो महीने आप डेली एक एक क्वेश्चन पेपर सॉल्व करेंगे तो आपके दिमाग में वो क्वेश्चंस आ जाएंगे अच्छे से, कैसे क्वेश्चन आते हैं, क्योंकि इसमें बड़े बड़े क्वेश्चन आते हैं, स्टेट टीटी की तरह क्वेश्चन बिल्कुल नहीं आते हैं। तो पे, जो पेपर वन वालों के लिए ये सिलेबस रहेगा, पैटर्न है जो मैं दोबारा से बता रहा हूँ। तो आपको पेडागोगी ऐसे तैयार करनी है। इसी तरह से पेपर टू वाले हैं उनके लिए भी सेम रहेगा, उसमें भी उनका बाल विकास है तीस नंबर का, लैंग्वेज वन और लैंग्वेज टू जो आप चूज करेंगे वो तीस तीस नंबर के। अभी बात आती है यहाँ पर जिन लोगों ने ग्रेजुएशन किया है साइंस सब्जेक्ट से, जैसे कि मैथ्स से, बायोलॉजी से, तो वो लोग क्या लेंगे, मैथ्स एंड साइंस, साठ नंबर के ये क्वेश्चन आएंगे। और जिन लोगों ने कॉमर्स या फिर आर्ट्स से किया है वो लोग लेंगे सामाजिक विज्ञान यानी कि SST, तो उनके पास इसमें, सॉरी ये गलत लिख गया है, उनके पास इसमें आएगा सिक्सटी नंबर्स का। सिक्सटी नंबर्स में क्या क्या आएगा, History आता है, उसके बाद जियोग्राफी आएगी आपकी, और उसकी भी पेडागॉगी आती है कुछ शिक्षा शास्त्र टाइप का। तो इस तरह से आपको सामाजिक विज्ञान का ये तैयार करना है, जो कि सिलेबस मैंने अपने जो पैटर्न और सिलेबस वाला वीडियो है उसमें आपको बताया है टॉपिक वाइज। और उसी तरह से मैं इन सभी वीडियोज की जो लिंक है वो सभी वीडियोज की जो मैंने वीडियो है अपलोड कर रखी है सभी सब्जेक्ट की, आप मेरे चैनल में देख सकते हैं। और साथ ही साथ मैं डेली जो लाइव Class लेता हूँ उसमें आप लोगों की जो प्रैक्टिस सेट है, यानी कि जो पुराने क्वेश्चन, जो पुराने एग्जाम्स में क्वेश्चन पेपर आए हैं उनके माध्यम से जो मैं चैप्टर वाइज प्रैक्टिस भी करा रहा हूँ, बाल विकास की और पर्यावरण अध्ययन और सामाजिक विज्ञान के चैप्टर डालता हूँ, कुछ टॉपिक्स डालता हूँ, तो उन्हें आप लाइव Class में आके ज्वाइन कर सकते हैं। दोस्तों CTET जो 2019 है इसमें आप ऐसे तैयारी कीजिए, इनमें सबसे ज़्यादा ज़रूरी है आपका कॉन्फिडेंस होना चाहिए और कॉन्फिडेंस तभी बिल्डअप होगा जब आप डेली पढ़ाई करेंगे और डेली पढ़ाई करेंगे उसके बाद जैसे कि मैं लाइव Class लेता हूँ तो आप यदि आप किताबों से उस टाइम बोर हो जाते हैं तो शाम को नौ बजे और सुबह साढ़े छः बजे आप लाइव Class भी लेंगे। तो उसमें जो मैं क्वेश्चन पूछता हूँ, यदि आपने वो चैप्टर पढ़ लिए होंगे या आप पढ़ेंगे तो आप उन क्वेश्चन के जब आंसर देंगे तो आप जब सही सही आंसर देंगे तो आपका जो कॉन्फिडेंस है वो बढ़ता है और कॉन्फिडेंस बढ़ता है तो आपको लगता है कि हाँ अब आप एग्जाम में क्वेश्चन पेपर निकाल देंगे। और लास्ट में एक सबसे अच्छी बात यह है कि आजकल जो ओ एम आर सीट में आपको भरने होते हैं गोले, तो उसमें भी बहुत लोगों की मिस्टेक हो जाती है, अच्छी खासी तैयारी करके जाते हैं लेकिन ओ एम आर सीट में कुछ ना कुछ गलत कर देते हैं। तो ओ एम आर सीट के बारे में भी क्या क्या गलती नहीं करनी है, मैंने एक वीडियो अपलोड किया हुआ है, उसको आप ज़रूर देखिए। और अभी बता भी देता हूँ कि ओ एम आर सीट में जब आप जाते हैं तो जो उसमें जो अपनी डिटेल्स भरते हैं उसको बड़ी सावधानी के साथ भरिए, बिल्कुल भी जल्दबाजी मत कीजिए कि एग्ज़ाम चल रहा है मैं लेट हो रहा हूँ। उसकी डिटेल्स हैं वो सावधानी से भरिए, जैसे कि आपका रजिस्ट्रेशन नंबर, आपका रोल नंबर, आपका नाम, और अगर गलती से कुछ मिस्टेक हो भी जाती है तो वाइटनर का यूज बिल्कुल मत कीजिए अपने ओ एम आर सीट में, क्योंकि पूरी मेहनत आपकी ख़राब हो जाएगी यदि आपने वाइटनर लगा दिया। और कोई भी क्वेश्चन में यदि ऐसा होता है तो उसके जो गोले हैं वो सबसे लास्ट में भरिए। तो इस तरह से आप एग्जाम के टाइम पे अगर गलती ना हो तो इसके लिए आप मार्केट से कुछ ओ एम आर सीट भी खरीद के ला सकते हैं। और जब आप क्वेश्चन पेपर सॉल्व करेंगे तो पूरा पेपर एक साथ सॉल्व करें, इसीलिए ओ एम आर सीट को साथ में रख लें, टाइमिंग भी देख लें और उसी तरह से क्वेश्चन पेपर को जो क्वेश्चन सॉल्व करें तो साथ में ओ एम आर के जो गोले हैं वो भी भरें। जैसे कि आप मान लीजिए एग्जाम में बैठे हैं तो एग्जाम आने से यानी कि सात जुलाई को एग्जाम है तो आप लगभग जून पंद्रह से ओ एम आर सीट भी भरना शुरू कर दें साथ में एक क्वेश्चन पेपर के साथ, तो आपकी ओ एम आर की प्रैक्टिस भी हो जाएगी। और गोले कैसे भरने हैं, आपको कौन सा पेन लाना है, वो सब जानकारी ज़रूर रखें और मोटी पिन का पेन लेके आएँ जो जल्दी गोले भर जाते हैं। तो इस तरह से आपका थोड़ा सा टाइम बचेगा। ये तो बात होगी दोस्तों Ctet के बारे में। अभी बात करते हैं कि यदि जब आप एग्जाम में बैठेंगे तो आप लोग ये भी जानना चाहते हैं कि किस तरह से एग्ज़ाम सॉल्व करें कि पेपर टाइम पर सॉल्व भी हो जाए और आपको हड़बड़ी भी ना हो। तो सबसे पहले आप ऐसे मत सोचिए कि क्वेश्चन नंबर एक से ही शुरू करना है और क्वेश्चन नंबर वन फिफ्टी तक एक साइड से ही करना है। तो सबसे पहले आप वो वाले चैप्टर को या सेक्शन को सॉल्व कीजिए जो कि आपके अच्छे हैं। जैसे कि मान लीजिए आपने लैंग्वेज वन में hindi लिया है, लैंग्वेज टू में english, आपके ये दोनों ही सब्जेक्ट काफ़ी अच्छे हैं, तो आप वहाँ से शुरू कर सकते हैं, उसको कीजिए। और हमेशा याद रखिए एक सेक्शन आप कर लीजिए, फिर ओ एम आर में भर दीजिए। एक साथ यदि ज़्यादा क्वेश्चन हो जाएंगे आप पहले टिक लगाने के बाद, तो शायद आपको प्रॉब्लम हो, वो तो आप जब ओ एम आर में प्रैक्टिस करेंगे तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कैसे आप गोले जल्दी भर सकते हैं और गलती भी ना हो। तो इस तरह से आप पहले उन सेक्शन को कीजिए, उसके बाद फिर ऐसे सेक्शन को कीजिए जैसे कि मैथ है। मैथ में क्या है, कैलकुलेशन होती है, तो उसको आप चाहें तो सबसे पहले सॉल्व करें और चाहें तो सबसे लास्ट में सॉल्व करें, लेकिन बीच में करेंगे तो बाकी सब्जेक्ट पेंडिंग हो सकते हैं, इसीलिए इसको आगे या लास्ट में लेके रखें। अभी जैसे कि SST वालों के लिए CTET में जो SST है, सामाजिक विज्ञान है, उसमें क्या होता है, History आएगी और आपके जियोग्राफी आएगी, तो उसमें क्या है, डायरेक्ट क्वेश्चन आपको बस आंसर पता होंगे तो आप आंसर को टिक करते जाएंगे, बस आपकी नॉलेज के ऊपर है। तो उन सब्जेक्ट्स को आप पहले कीजिए और अच्छी बात है यदि आपकी उन पर अच्छी पकड़ है। और कोई भी सब्जेक्ट एग्जाम में देने के टाइम पे ऐसा मत सोचिए कि आपका कमज़ोर है, क्योंकि CTET ऐसा एग्ज़ाम है कि आपने थोड़ी बहुत भी तैयारी की है और क्वेश्चन पेपर आपने बहुत सारे सॉल्व किए हैं, प्रैक्टिस आपने बहुत की है, तो आप जब क्वेश्चन देंगे तो क्वेश्चन जो क्वेश्चन है CTET में जो क्वेश्चन है काफ़ी बड़े-बड़े क्वेश्चन मैक्सिमम आते हैं, तो क्वेश्चन का आंसर वहीं पर छिपा रहता है। तो क्वेश्चन को आप अच्छे से पढ़ेंगे, थोड़ी सी नॉलेज होगी तो आप क्वेश्चन का आंसर सही दे देंगे, क्योंकि लॉजिकल क्वेश्चन आते हैं। इस तरह से आप CTET की जो तैयारी है उसको कर सकते हैं और CTET का एग्ज़ाम पहले ही अटेम्प्ट में क्रॉस करेंगे, ऐसा हमेशा दिमाग में रखिए। ऐसा मत सोचिए कि इस बार मेरे से नहीं होगा या मुझे ओनली सिक्सटी परसेंट मार्क्स ही लाने हैं, ऐसा मत सोचिए। तो CTET का एग्ज़ाम है, आप कम से कम हंड्रेड से ऊपर नंबर लेके आएंगे और नंबर आपके तभी आएंगे जब आप डेली प्रैक्टिस करेंगे। और डेली प्रैक्टिस करने के लिए सबसे पहली बात है Ncert की बुक्स, उनको आप पढ़ते जाइए। पुराने क्वेश्चन पेपर्स हैं, ये तो समझ लीजिए आपकी आधे से ज़्यादा तैयारी पुराने क्वेश्चन पेपर से ही होगी। CTET की जो एक आत्मा बोलेंगे एग्जाम की तैयारी की, आज कुछ भी बोल सकते हैं आप, मेन चीज़ है जो वो है पुराने क्वेश्चन पेपर्स, तो आप उन्हें ज़रूर सॉल्व कीजिए। और प्रैक्टिस सेट आप ज़रूर सॉल्व कीजिए, लेकिन प्रैक्टिस सेट वही सॉल्व कीजिए जो कि CTET के क्वेश्चन पेपर्स की तरह उसमें क्वेश्चन आते हों, यानी कि पुराने क्वेश्चन पेपर से मिला के बनाया हो। तो आप ऐसी बुक्स लेके आएँ प्रैक्टिस के लिए जिसमें पुराने क्वेश्चन पेपर्स हों और जो मॉडल पेपर हों वो कि उसी तरह के क्वेश्चन हों। प्रैक्टिस सेट करने से ही आपकी तैयारी होगी। और स्टेट टीईटी के जो प्रैक्टिस सेट है उनको अभी बिल्कुल मत कीजिए, उनको आप स्टेट टीईटी के समय कीजिए, क्योंकि जब आप खुद ही देखेंगे, आप कभी भी उठा करके एक दो एग्जाम, आप एक काम कीजिए, दो क्वेश्चन पेपर उठा के रख लीजिए, एक अपने स्टेट का टीईटी का और एक CTET का, फिर आप देख लीजिए कितना अंतर है। उसमें चीज़ें वही मिलेंगी, लेकिन उसमें किस तरह से पूछा गया और उसमें किस तरह से क्वेश्चन पूछा गया है, ज़मीन आसमान का अंतर होता है। तो आप CTET को CTET की तरह लीजिए और आप इसे ज़रूर क्वालिफाई कर जाएंगे। बस आप प्लानिंग के साथ इसकी तैयारी कीजिए, ज़्यादा समय नहीं है अभी, मार्च ऑलरेडी चल रहा है, उसके बाद अप्रैल मई जून, यानी टोटल मिला के आपके पास पूरे चार महीने भी नहीं है।
तो आप तैयारी अभी से अच्छे से शुरू कीजिए, प्लानिंग से शुरू कीजिए, टाइम टेबल बनाइए और उसे फॉलो कीजिए। और साथ ही दोस्तों मैं जुलाई तक आपकी लाइव Class ज़रूर लूँगा, तो आप उस लाइव Class को ज़रूर ज्वाइन कीजिए, जिससे कि मैं आपके सामने वही क्वेश्चन ओनली लाऊंगा। आपको टफ भले ही लगेंगे, आपको उसकी लैंग्वेज टफ लगेगी, लेकिन वो पुराने क्वेश्चन पेपर्स में आ चुके हैं क्वेश्चंस, उन्हीं को सॉल्व कराऊंगा। और साथ ही साथ जितने भी टॉपिक्स हैं पूरे CTET में जितने भी टॉपिक्स हैं, चाहे वो बाल विकास हो, पर्यावरण अध्ययन हो, SST हो या मैथ्स हो या साइंस हो, उन सभी टॉपिक्स के वीडियो मैं धीरे धीरे अपलोड करता जाऊंगा। आप बस अपनी बुक से तैयारी करते जाइए और मेरे वीडियोज को सुबह शाम टाइम निकाल के देखिए और लाइव Class को ज्वाइन कीजिए, जिससे कि लाइव Class से सबसे बड़ा फ़ायदा आपको ये होगा कि आप जब क्वेश्चन के आंसर देंगे और आंसर सही निकलेंगे तो आपको एक, एक कॉन्फिडेंस बिल्डअप होता है कि हाँ, आपको एक क्वेश्चन का आंसर पता नहीं था, लेकिन आपने अभी क्वेश्चन पढ़ा और आपको अपनी नॉलेज के हिसाब से इसका आंसर दिया। दोस्तों आप सभी लोगों को बहुत बहुत शुभकामनाएं, बेस्ट ऑफ लक अभी से एग्जाम के लिए। धन्यवाद दोस्तों।